अब्धाइज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका रियलाईजेशन अकाउंट आज की जो क्लास है दैट इस पार्ट सेकंड और दिसॉल्जूशन आफ दी पार्टनर्शिप फॉर्म पेटे लास्ट क्लास में आप लोगों से बात की थी कि जब हम एक फॉर्म को बंद करते हैं एक पार्टनर्शिप फॉर्म को हम लोग बंद करते हैं तो उसमें हमें अकाउंटिंग किस तरह से करनी चाहिए last class में मैंने आप लोगों को कुछ basics बताये थे खुड़ा सा realization account के बारे में बताया था आज की class में हम realization account realization account को हिंदी में कहा जाता है वसूली खाता वसूली account यानि कि हम लोग realization account बना कर एक firm की assets को dispose of करने की बात करते हैं liabilities को pay करने की बात करते हैं और इस सारे process में अगर कोई फायदा या नुकसान होता है तो वो फायदा और नुकसान हम partners के बीच में distribute कर देते हैं इस process को follow करने के लिए हम कुछ steps use करते हैं जो हम मैं आपको बताने जा रहा हूँ आप उन्हें ध्यान से समझें और मैं अभी आपको एक long question कराऊंगा उम्मीद है कि उस long question से आप realization account बना पाएंगे अगर आपके exam में realization account आता है तो आगे आने वाली classes में मैं आपको कराऊंगा realization account के related जो entries होती हैं जो journal entries होती हैं यानि कि dissolution के chapter में journal entries जो होती हैं वो मैं आपको कराऊंगा एक्जाम में four to six marks के question के लिए आपसे realization account भी पूछा जा सकता है और आपसे dissolution की journal entries भी पूछी जा सकती हैं तो जड़ा देखते हैं कि realization account किस तरीके से बनता है अगर हम बात करें सबसे पहले हमारे पास जो भी assets हैं जो भी हमारे पास properties हैं जिने हम अपने business को बंद करते हुए बेच सकते हैं जिनसे कुछ पैसा मिल सकता है हम उन्हें transfer कर देते हैं realization account तो सबसे पहला step क्या होता है सारी assets को जो भी हम sale out कर सकते हैं उन्हें हम उठा कर transfer कर देते हैं realization account में second step में हम उन assets को dispose of कर देते हैं dispose of word का मतलब केवल बेचना नहीं होता dispose of का मतलब है कि आपने उनका किया क्या हो सकता है आपने उन्हें sale कर दिया हो हो सकता है आपने वो asset अपने partner को दे दियो हो सकता है वो asset आपने अपने liability holder को दे दियो तो dispose of का मतलब केवल बेजना नहीं है dispose of का मतलब है उस asset का आपने जो भी possible use किया हो उसे हम नाम देते हैं dispose of का उसके बाद जितनी भी हमारी external liabilities होती है बैटे external liabilities का मतलब होता है जो भी liability हम अपनी firm के बाहर के लोगों को पे करते हैं जैसे की creditors, bank loan, bank overdraft किसी partner के family member का loan जैसे A's wife's loan, B's wife's loan तो इस तरीके से ये सारी liability हमारे लिए external liabilities कैलाती है partner के loan को छोड़कर बाकि सब liability हमारी external liabilities होती है external liabilities को हम transfer कर देजे हैं realization account में उसके बाद हमारा next step होता है कि जो हमारी external और internal liabilities है यानि कि जो बाहर वालों का पैसा है और जो अपने partner से हमने अगर कोई loan लिया हुआ है हम उसका settlement कर देंगे या partner उसका payment कर देगा तो हम कुल मिलाकर उसको settle कर देंगे next point में अगर हम firm बंद कर रहे हैं और firm बंद करने से related कोई भी खर्चा अगर firm के सिर पर आता है अगर कोई खर्चा firm को bear करना पड़ रहा है directly और indirectly वो भी हम realization account में दिखा देते हैं last step में हम अपने realization account को close करते हैं और जो भी profit ये loss हमारे पास आता है उसे हम partners के बीच में divide कर देते हैं आपको मेरी एक process simple सी समझ में आई होगी अब हम process के साथ process एक theoretical knowledge के लिए बहुत अच्छी है लेकिन accounts का relevance तभी बनता है जब हम question करके देखें तो अभी मैं आपको पराता हूँ इसका एक long question के किस तरीके से हम realization account बनाते हैं आपकी screen पे आप देख पा रहे हैं एक partnership firm की balance sheet अब ऐसा ही एक question आपके exam में आपको मिलता है और आप इसे solve करते हैं तो मैं आपके साथ साथ इसे पुरा solve करके दिखांगा देखें ये question होता है और इस question के साथ ही आपको मिलती हैं कुछ adjustments ये कुछ बात हैं कि हमने कौन सी asset कितने में sale out किये कौन सी liability का payment हमने कैसे किया है इसको मैं आपको भी करा कर बढ़ेंगा कि इसे किस तरीके से हम करते है और पैटे मेरा जो prime focus है वो केवल realization account पर है बनाने को partners capital account भी बनाये जाता है cash और bank account भी बनाते हैं उन्हें में upcoming classes में board को ध्यान में रखते हुए अगर time मिला तो वो classes भी मैं आपको दूँगा एक फिलाल हम सबसे ज़्यादा practice realization account की करें तो कि exam में सबसे ज़्यादा realization account का एक separate question बहुत बार पूछा जाता है तो चलिए आते हैं इसके solution पर आप देख पा रहे होगे आपकी screen पर यहाँ पर आपको पुरा question दिखाई दे रहा है और साथ ही साथ यहाँ पर हम इसको solve करने की बात करेंगे तो सबसे पहले आते हैं पूरी बात को समझते हुए मैंने आपको बताया था अभी कि बिटे सबसे पहले हम अपनी assets को realization account में transfer करते हैं तो आप देख पा रहे होगे यहाँ पर लिखाई land and building, plant and machinery, furniture, bill receivables, debtors debtors के उपर provision, doubtful debts के लिए A का loan, बिटे A का loan अगर asset side में है that means हमने अपने partner A को loan दिया हुआ है correct, हमें उससे पैसे लेने है ठीक है, तो usually हम A loan को देखे जब हमने A को पैसे दिये हुआ है तो हम यही पैसे हम उसके account में से deduct कर लेते है यानि कि यही पैसे मैं A के capital account को जब बनाऊंगा तो वहाँ पर debit करते हूँ cash account already cash में ही है goodwill, goodwill भी हमारी एक asset होती है patent भी हमारी एक asset होती है P&L account का debit balance फिलाल इस question में नहीं है अगर होता भी तो यह loss होता और loss भीटे कभी big नहीं सकता loss कभी sale out नहीं होता एक तो उसको भी मैं यहाँ पर transfer नहीं करोगा तो जिससे कुछ realize नहीं हो सकता उसे मैं यहाँ पर transfer नहीं करोगा investment बिलकुल इससे realize हो सकता है advertisement suspense भी एक loss होता है उसको भी मैं यहाँ पर transfer नहीं करोगा यह कहाँ पर चले जाएंगे यह partners capital account के debit side में चले जाएंगे यह यहाँ पर नहीं जाएंगे एक आपको मैं एक logical भी बात बताता हूँ अकर हम liabilities और assets की बात करें तो जो liabilities होती है यह credit side होती है और जो asset होती है यह debit होती है अब assets का debit का balance है तो यहाँ पर कहाँ shift करेंगे आप पूरी पूरी asset यह जो जिन पर भी मैंने tick लगाया उन सक्कों आप यहाँ पर as it is transfer कर देंगे लैनन बिल्डिंग लैनन बिल्डिंग है आपकी 56,000 उसके बाद आपकी next item है प्लांट एन मशीनरी प्लांट एन मशीनरी 46,000 नेक्स आते हैं उसके बाद है furniture and fittings उसे भी हम as it is transfer कर देंगे 10,000 उसके बाद हम आते हैं bill receivable पे और two bills receivable as it is transfer कर देंगे आप 15,000 अब यहाँ पर एक छोटी सी बात मुझे आपको बतानी है देखिए जब भी आपको यहाँ पर debtors दिखाई दें और debtors का provision दिखाई दें प्रोवीजन हमेशे less हो रहा होता है तो पैटे debtors तो आप हमेशे यहाँ पर इशो करेंगे तो debtors है 18,000 और उसका जो provision है provision को हम credit side में shift कर देते हैं तो provision है हमारा कितना 3,000 इसका पैटे logic क्या है देखो हमारे debtor तो 18,000 गई है ऐसा नहीं है कि provision बना लिया तो हमारे debtor कम हो गए मालो मैंने आपसे 18,000 रुपीज लेने है मैं मानकर चल रहा हूँ आप मेरे गुडविल यहां पर बिलकुल आएगी 100% आएगी क्योंकि जब business बंद होता है तो उस time पर हम अपनी गुडविल भी sell out कर देते हैं क्या पता उससे भी कोई पैसे मिल जाए तो यह भी बिलकुल आएगा हमारा यहां तक की बात आपको समझ में आ रही है investment 20,000 रुपीज तो आपने क्या करा जो भी assets sale out हो सकती थी उन्हें आपने यहां पर debit side में transfer कर दिया अपने कौन से account में realization account में यह हमारा realization account की debit में हमने यहां से assets transfer कर दिया अब आते हैं इधर वाली side पैटे जो भी हमारी external liabilities है external का मतलब क्या होता है बाहर की liability पार्टनर के loan को छोड़ता है creditors हमने यहां पर लिख दिए by creditors creditors 10,000 rupees एक बीज वाइफ लोन पैटे बी की वाइफ का लोन जो है बी की जो वाइफ है हमारे लिए वो एक external person है एक बाहर का person है ऐसा नहीं आप लोगों को लगे नहीं नहीं यह तो बी की वाइफ है तो घर वाली बात है पैटे के सीज़े घर वाली कोई बात नहीं होती फॉर्म के लिए सब outsider है outstanding expenses तो outstanding expenses ठीक है थोड़ा सा न अप एक्जाम में थोड़े attentive रहते हैं कि हम क्या कर रहे हैं उसके बाद आता है workman compensation बिटे workman compensation न हर chapter का start topic है workman compensation में बच्चे बड़े confused रहते हैं हमेशा से आपको आगे चलकर मैं एक बिल्कुल different video दूँगा जिसमें मैं आपको workman compensation रिजर्फ का treatment और एक chapter में अलग बता हूँगा कि admission में क्या होता है retirement में क्या होता है death में क्या होता है dissolution में क्या होता है नीचे कहीं कोई liability दे रखी है अगर नीचे इसके बारे में कुछ बोला है कहीं नीचे इन adjustments में WCR के उपर कोई liability आई है तो तो यह realization में आएगा otherwise यह partners के अप्लगाउंट में आएगा तो दो बाते होती है अगर इसके लिए कोई liability है तो realization में और अगर इसके लिए liability नहीं है तो partners के बीच में distribute हो जाएगा तो अब आप देखे यह यहाँ पर हमने अगर अपना question चेक करा तो बिटे मुझे यहाँ पर कोई भी liability इसके बारे में दिखाई नहीं दे दी तो यानि कि यह कहा जाएगा यह आजाएगा partners capital account के credit side partners के बीच में distribute हो जाएगा as like in the case of admission retirement उन सब में भी यह होता है आई ये फार बेटे आई ये फार के बारे में अराम से मेरी बास सुन लीजेगा आई ये फार हमेशा realization account में आएगा क्योंकि investment यहां पर होगी उसके अगेंस्ट आई फार यहां होगा अब कई बार वच्छे पूछते हैं कि सर यह बताओ अगर investment इधर है तो आई फार इधर आएगा ठीक है वन परसेंट बताइए कि investment ना हो तो पैटे मेरा अगला सवाल यह होता है कि अगर investment ही नहीं होगी तो कोई आई फार क्यों बनाएगा काम है नहीं ना तो पैटे dissolution में आई फार जरूर होगा जब investment होगी चलो वन परसेंट मान लेते हैं कि सर investment नहीं आई खाली आई फार आगे तो फिर बैटे जैसे WCR डिवाइड हो गया ऐसे आई फार भी क्या हो जाएगा partners के बीच में डिवाइड हो जाएगा I hope clear है यहां तक की बात 20 loan बैटे इसके लिए एक अलग account बनेगा इसका आप अलग से account बनाएंगे ठीक है यहां पर जो ट्रांसफर होती है यह होती है external liability बाहर वालों का पैसे पी एंडल account बेटे यह partners capital के आ जाएगा credit side में आ जाएगा यह undistributed profit है capital capital account में आ जाएगा तो आपको मेरी क्या बात समझ में आ गई कि सर हमने assets यहां पर transfer कर दी liabilities हमने credit side में transfer कर दी this is credit side this is debit side तो पहले आपको मेरी यह बार बिल्कुल अच्छे समझ में आनी चाहिए अच्छा आप यहां गलती क्या कर सकते हैं कोई ऐसी asset जैसे यह था P&L account advertisement आप गलती से यहां डाल देते हैं तो आपको कई थोड़े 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 questions एक बार प्रैक्टेस कर लो केवल कौन-कौन सी asset transfer की हुई है वैसे पूरा year पढ़ना के बाद बच्चों को काफी कुछ सुन लेते हैं बच्चे teacher भी उनको आज आती है बास समय में तो पेटे कुछ चीज़ें जो आपको भी पता यार advertisement suspense यह वो खर्चा है जो अब तक हमने write-off नहीं करा तो इसको आप अपनी asset कैसे मान सकते हो P&L account लिखा तो P&L का loss होता है यहां पर तो loss को अपनी asset कैसे मान सकते हो ठीक है cash तो already cash में partner का जो loan है वो हम उसके account से काट लेंगे तो उसको asset में डालने की जरूरत नहीं होती I hope यहां तक की बात आपको clear होगी ठीक तो पहला काम हमने कर लिया हमने asset और liabilities को यहां पर transfer कर दिया अब जो मैं करने जा रहूं बहुत ही ध्यान से सुनिएगा बहुत ही ध्यान से देखीगा अब हम आगी करेंगे क्या सोचिए अगर आपकी एक दुकान होती और आपको दुकान बंद करनी होती तो आप क्या करते पहले आप अपनी सारी assets इकठी करते अपनी properties इकठी करते देखते आपके पास क्या क्या है बेचने के लिए और फिर आप उन्हें बेच देते बेच देते किसी को दे देते किसी partner को दे देते उन्हें आप खतम कर देते जो भी पैसा उनसे recover होता उनसे अपनी liabilities का payment कर देते अगर पैसे बच जाते तो आप अपने घर ले जाते और अगर पैसे कम पड़ जाते तो आप अपने घर से लेकर आ जाते क्योंकि partnership में unlimited liability होती है अगर आपके पास firm की assets enough नहीं है to pay of the liabilities of the firm तो ऐसे में आप लोगों को अपने घर से पैसे लाने पड़ते हैं अब हम आते हैं इसकी adjustments पर बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे पहली adjustment और बैटे मेरी आपको देखो suggestion ये land and building realize for six street house है अब एक और छूड़ी सी बात प्रूत है लेकिन थोड़ा सा bitter है करवा सच है year के बिलकुल end पे आकर youtube पे बैठकर classes देखने की जरूरत उन बच्चों को पढ़ती है जो यहां तो revise कर रहे होते हैं यहां जो last minute preparation कर रहे होते हैं जिन्होंने पता नहीं बैया पूरे साल क्या पढ़ाया हमने चलो एक काम करते हैं revise कर लेते हैं तो simple सी बार कि बिटे अब यह बिलकुल end time आ चुगा होता है बच्चों का और इस time पर आपको बड़े ध्यान से पढ़नी चाहिए चीजें अब आपके लिए एक बार बताता हूं कोई भी teacher आपको कैसे ही बताए आप इन में से हर point को अलग-अलग deal करना आप यह मत सोचना कि यह काम करता हूं जहां जहां एसेट बेची जा रही है सारी को सबको एक साथ club कर दूँ कुछ नहीं एक एक point पड़ो एक एक point का यहां पर treatment करो ताकि अगर suppose करो कोई दूसरा point गलत भी हो जाए तो at least पहले वाले पर उसका impact ना पड़े अब अराम से सुनें यह जो एसेट है इनका में क्या कर सकता हूं या तो मैं इन्हें नगत में बेच सकता हूं या मैं किसी partner को दे सकता हूं या मैं किसी liability holder को दे सकता हूं तो ऐसा ह कोई यूज यहां पर लिखा हूं लैनन बिल्डिंग रियलाइज्ट फॉर सिक्स्टी थाउसं तो मैंने देखे बिल्कुल ध्यान से देखे यह रहा लैनन बिल्डिंग रियलाइस्ट रियलाइस्ट मतलब नगत में पैसे है तो मैंने लिखा by cash ब्रैकेट में अपने समझा ने के लिख दिया लैनन बिल्डिंग और यहां पर टिंग भी लगा दिया कि मेरा लैनन बिल्डिंग बिग गया अगले पॉइंट पर आते हैं अब है फरनीचर फरनीचर बी ने ले लिया तो पैटे यहां लिखो by बीज कैपिटल तो यानिक अगर cash में चला गया तो by cash लि लिख दो और अगर कोई liability holder ले जाए मानलो यह फरनीचर और यह है क्रेटर रेटर कह रहा है मिरको देदो फरनीचर उसकी कोई entry मत बनाना कोई भी entry मत बनाना उसकी वह आपस में अपने आप कैंसिल हो जाते हैं बीज कैपिटल तो बी कितने में लेगा फरनीचर 15,000 में तो आउप क्लियर थर्ड पॉइंट डैटर एंड बिल्स रियलाइज एट 10 परसेंट लेस देन दी बुक वैल्यू बेटे यह रहे तुमारे बियार और यह रहे तुमारे डैटर दोनों की वैल्यू बैठी 33,000 और 10 परसेंट कम पर रियलाइज हुएं तो आप देखे 33,000 है 10 प पचा ठीक 29,700 तो पैटे यह दो चीज़ें मैंने हां लिखती बाय कैश डैटर और बियार और यह और यह बी क्या लेगा था फर नीचर रेक्ट अच्छा जी 10 परसेंट लेस देन दा बुक वैल्यू तो यह नहीं कि यह थी 29,700 दुफर्ट कोई इस पेटेंट्र रियलाइज अट बुक वैल्यू इंट कहा है हमारी पेटेंट यह पेटेंट रियलाइज रैट वॉल्यू मतलब जितने की थी उतने में ही सेल आउट होई चेटेंस हमारी होई है बॉक वेल्यू पर ही उपर है टॉ है इंत की बॉक वैल्यू कितनी है तेंट हाउज रहे होई 10,000, clear, next point पर आते हैं, investment वर taken by A at 20% more than the book value, बटे इन्वेस्टमेंट कहां पर हैं, यह दिए, अब investment किसने take over कर ली, A ने, तो मैंने यहां पर लिख दिया, A is capital, investment, ठीक है, 20% more than the book value, बटे 20,000 का 20% हो गया, 24,000, तो उसने हमारी investment टेक ओवर कर ली, 24,000, clear है यहां तक की बात भी, next आते हैं, next कहता है, C agreed to pay off creditors, C ने का creditors का payment, मैं खुद करतो होगा, तो पेटे देखो, creditors इधाने, creditors आपके right hand side पर है, उनका payment यहां पर होगा, creditors आपके इधर होगे, उनका payment उसके सामने होगा, और creditors को पेगर रहा है, C, तो C is capital, और C किसको पेगर रहा है, creditors को, कितना, जब तक कुछ नहीं का, तो full amount, clear, B's loan was paid at 6,000 with interest, मैटे बहुत ही ध्यान से सुनना, बहुत ही प्यारा point है यह, देखे, मैंने आपको भी बोला था, कि जो partner का loan है, उसका account अलग से बने, अब यह देख मैं उस 4,000 के loan का payment 6,000 में करूँ, तो obvious सी वात है, मेरी firm को क्या होगा, नुकसान होगा, correct, और हमारा जो realization account है, बेटे यह एक nominal account है, कौन सा account है, यह nominal account, मतलब, अगर आपको देखो, जो चीज आपने यहाँ पर डाल दी, इस account के अंदर, उसका loss gain तो अपने आप adjust हो जाएग लेकिन जो चीज आपने यहाँ पर नहीं डाली, कहीं हो रहे हैं, एक आपने 20 loan में डाल दी है उसको, loan account अलग से बना दी है, अगर आप उस पर कोई भी आपको loss हो या gain हो, तो वो इसी account में आगा, तो अगर 4,000 के बदले आप 6,000 पे कर रहे हो, तो firm को रहे है, 2,000 का loss, तो B को इससे कम पैसे देते, आपको फायदा होता, तो आप यहाँ दिखाते, ठीक है, आपको एक तरीके से उसको payment करने में 2,000 का क्या हुआ, नुकसान, अगला देखे, A appointed to take over the dissolution, take care of the dissolution of the firm, और इसके लिए उसको 10,000 रुपे हम क्या दे रहे है, remuneration, और उसे हमने कह दिया क भाई सारे खर्चे तुम खुल उठाओ, तो ठीक है, भाई, firm का खर्चा हो रहा है, और firm किसको दे रही है, A को, तो हमने यहाँ पर लिख दिया, A is capital, 10,000 रुपीज, सायदे में हमने अपनी balance sheet shift भी कर ली, हमने items भी यहाँ पर देख ली, items को यहाँ हमने settle भी कर दिया, ले और यहाँ पर एक मिनट देखते हैं, अगर आप देखें, हमने land and building, furniture, data, patent, investment, इन सब की बाते कर दी, एक बात और थी, creditor का payment उसने करा था, 10,000 में, और अपनी wife के loan का payment भी, two seas capital, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आच्छा, यहाँ पर न, आप एक छोटा सा change कर लिए, मैंने यहाँ पर B's wife loan दे रखा है, यहाँ पर, B's wife loan, I think, हाँ, B's wife loan है, तो payment भी बी करेगा, लिखा है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ C लिख दिया है गलती से, तो यहाँ B कर लिजेगा, कि B कह रहा है, मैं अपनी wife के loan का payment खुद कर दो, ठीक है, तो बिटे 5,000 तो यहाँ पर, उसके wife का loan, B's wife's loan, वो खुद पे कर देगा, तो B की wife's का loan भी पे हो गया, अब मेरे बेटे बिलकुल ध्यान से बास सुनेगा, PFDD का payment हम नहीं करते हैं, क्योंकि PFDD हमने किसी को दोड़ी देना है, PFDD हमने अपने बना रखता है, कि हमारे पैसे डूप सकते है अब आप question को ध्यान से देखिए, एक तो question ने outstanding के बारे में कुछ नहीं करेक्ट, और इधर वाली side अगर हम आएं, तो question ने P&L, P&M के बारे में, plant and machinery के बारे में कुछ नहीं कर, और goodwill के बारे में कुछ नहीं कर, अब बेटे ज़रा सुनिएगा, 2023, 2023 का एक circular है, वो circular यह कहता है कि अगर किसी liability का payment नहीं हुआ, जैसे इस liability का payment नहीं हुआ, तो किसका पूरा payment कर दो, to cash, 1000, और अगर किसी asset का payment नहीं आया, अगर asset tangible है, जैसे plant and machinery tangible होती है, goodwill, patent, trademark, copyrights, यह सब intangible होते हैं, तो आप यह मानोगी, जो tangible asset है, उसके तो हमें पूरे पैसे मिले होंगे, plant and machinery, पूरे 46, जब तक question silent है, कुछ नहीं है, और जो goodwill है, वही goodwill भी तो हमारी asset है, लेकिन goodwill कैसी है, intangible है, तो goodwill का हमें एक भी रुप्या नहीं मिला होगा, ऐसा 2023 से apply होना शुरू हुआ है, अगर आपको किसी ने इसके कुछ अलग पढ़ा दिया है, तो वह गलत पढ़ा है, वह ध्यान रखिएगा, tangible asset, full value पे realize होगी, और intangible asset के बारे में अगर question silent है, तो उससे हमें कुछ भी receive नहीं होगा, अब हम इसको close करेंगे, close करेंगे, जैसे आप normal ledger close करते हैं, अगर आपका answer इधर आया, तो यह हमारा कहला आएगा, आचा आप सूचे, आपके इसाब से क्या होगा यह, अगर इधर आ रहा है, तो पिटे यह होगा, आपका loss on realization, पर अगर आपका answer इधर वाली side आया, तो यह होगा gain on realization, balancing figure, clear, तो इ total कर रहे हैं, तो इसका total देखेंगे, तो debit side का total आएगा, two lakh eight thousand, बोनों तरफ लिख दीजेगा, credit side का total करेंगे, तो पिटे credit का total आ रहा है, कितना two zero double seven double zero, अब debit मैसे credit side minus करेंगे, तो यहाँ पर हमारा answer आजाएगा, three hundred rupees, यह हमारा loss है, और इसे हम partners के बीच में divide कर देंगे, clear है, तो आपको यहाँ तक की बात समझ में आई होगी, बिटे बिलकुल अराम से, तसली से, मैंने ऐसे कोशिश किये कि जैसे आपको, आपकी notebook पे कोई समझाता हो, मैंने अपनी दर्फ से कोशिश किये, लेकिन देगे, digital चीजों का कुछ न कुछ तो limitation होता ही है, कोशिश है हो सकता है कामियाब हो जाए, हो सकता है ना भी हो, हो सकता है किसी बच्चे को सब कुछ समझ में आया हो, हो सकता है कोई बच्चा सुसरा है भाई, मुझे तो कुछ भी नहीं समझ में आया है, तो जिसको कुछ भी नहीं समझ में आया है, एक attempt, एक कोशिश और करना, इसको द परना बिल्कुल छोड़ दें, सब कुछ किस्मत के वरोज से छोड़ दें, दूसरा काम यह हो सकता है, कि आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें, और मुझे आज तक मेरा यही एक्सपीडियन्स आए, कि जिन बच्चों ने लास्ट टाइम तक भी कोशिश करी हैं, उनका र बटोरते रहे हैं कहीं न कहीं से, कहीं से मिल जाएंगे, कहीं से शॉर्ट कोश्चन, कहीं से लॉंग कोश्चन, जो हतियार डाल देगा, उसका हारना तो 99% तै हो चुका, तो बस हतियार मत डालिएगा, पढ़ते रहेगा, मिलेंगे नेक्स क्लास में, आगे के कुछ और में, जो realization accounts से related journal entries हैं, उनकी बात next class में मैं आपसे और करूंगा, ठीक, तो यहां से आपको 4 to 6 marks की weightage के question मिल सकते हैं, thank you, have a nice day, मिलते हैं next one.